नमस्कार निउस बाइसकोप देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ नविट गुपता पुरो केंद्रे मंत्री रसी पी सी ने जाती जनगन्ना पर सवाल उठाया है उन्होंने जानना चाहा कि इसके पीछे उद्देश से क्या है इसके साथ ही उन्होंने मुक्यमंत्री नितीश कुमार की समधान यात्रा पर भी संदेख जुताया है उन्होंने पूछा कि पिछले तीन दिनों में कितने समस्याओं का समधान हुआ है उन्होंने नालंदा जिले के राजगीर स्थित हौकी मैदान मायोजित वनभोज सर जनसमवाद कारिक्रम में ये बातें कहीई समस्य क्या है समस्या मैंने पताया को सुरू में इसका समाधान ढूना जाना है कि कैसे हमारे विहार के जो बेरोजगार जुबा है उनको काम मिले उनको रोजगार मिले आप ध्यान बटाने के लिए तरह तरह का कारिक्रम चलाते हैं कभी यात्रा पर निकलते हैं कभी कोई कारिक्रम चला लेते हैं मुख्य मुद्व पर आए आज उनको मुखमंत्री का मैं सुन रहा था कि बैग्यानिक आकड़े मीलें और इससे विकास करने मौका मिलें कौन सा आकड़े कमी है कमी यही सबसे बड़ा मुद्दा है विहार आज भी आप जड़ा सोची प्रती ब्यक्ति आए सबसे पीचे हम हैं यह मुद्दा नहीं है इस मुद्दा पर कोई बात हो रही है तो लोगों का मन आप जानते हैं बिहार तो आप जानते हैं यहां जाती धर्म करोज खेल खेलते रहते बताया देनी दिश्री के बच्चे जाते हैं वहां पर अब सर्षन करते हैं आपकी लाठी चलवा देते हैं यही रहा गया है तो देखिए लोगों का ध्यान बटाने के लिए एक से एक अत्रकंड़े अपना रहे हैं बिहार विधान परिशत के नेता प्रतिपक्च समराच चौधरी ने जगदनन सिंग के राम मंदिर पर दिये गए बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि प्रभु स्री राम अखन भारत के राजा थे भारत का जो समविधान बना है उसमें भी श्री राम का नाम है मुगलों और अंग्रेजों से लड़कर भारत की जनता ने स्री राम को स्थापित किया उन्होंने कहा कि नरिंद्र मोदी से लोग पूछते थे तारीख कब बताओगे अब तो अमिद साह ने भी तारीख बता दी है जब तारीख बता दे तब लोगों के पेट में दर्द हो और साड़े चार सौ वर्षों तक मुगलों से लड़कर अंग्रेजों से लड़कर इंदुस्तान के लोगों ने भगवान स्री राम को वहां स्थापित करने का काम किया नरेन मोदी जी से लोग पूछते थे तारीख कब बताओगे अब तो तारीख अमिचा जी ने बता दि कि राम मंदिर की सुवात किस तारीख को होगी अब सुभावी के लोगों को पेट में दर्द हो रहा है और मांसिक इस्तिती गढ़बढ़ा गई प्रभू स्री राम सब के राम यह कैसे कोई कर सकता कल तक यही लोग पूछते थे तारीख बताएगा अब यह तारीख बताने वाले नहीं है क्योंकि रास्तिया जंतादर के नेटा लालू प्रशाद की कवत्ती मुकमंतरी के तौर पर भाजपा के सब्सएग से हुआ तब भी हमारा एजेंडा था प्रभु स्री राम का राम नंदिर तो कल क्यों सरम लग रहा था जब उने 190 में लालू प्रिशाजी ईऐ हुकमंदिर बन रहते तब याद नहीं था कि बाजपा का एजंड़ा राम मंदिर है बाजपा का क्यों समर्था लिया बाजपा के किर्पा से लालू और रितीज दोनों बिहार की गर्दी पर वेखे अब इनोगों को समर्था लिया